हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA।
अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपी टीईटी सीटेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
दोस्तों, शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, मैं डेली आपके लिए दो वीडियोस लाता रहता हूं। सुबह आज मैं आप सबके लिए सामान्य ज्ञान के जीके और करंट अफेयर का Important Questions लेकर आया था। उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए आज हम लोग शिक्षण कौशल के Important Questions को देखेंगे। तो दोस्तों, ये 200 प्रश्नों की सीरीज चल रही सभी सब्जेक्ट्स की, तो इसमें आज ये इसका पार्ट टू है। पार्ट वन मैं पहले ला चुका था, तो पार्ट टू में आज हम लोग शिक्षण कौशल के अन्य Important Questions को देखेंगे और एक एक क्वेश्चन का आंसर देते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। इन सभी क्वेश्चंस को देखते रहिए, समझते रहिए, आंसर जरूर देते रहिए। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन से। तो दोस्तों, अब सबसे पहला क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए सुगमकर्ता की, अनुदेशनकर्ता की, प्रशिक्षक की या फिर नियंत्रणकर्ता की। तो दोस्तों, जो एनसीएफ 2005 था इसके अंतर्गत और इसके बाद से शिक्षक की भूमिका जो है वो हमेशा सुगमकर्ता की है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको हमेशा सुगमकर्ता या सुलभकर्ता ही ऑप्शन में करना है। इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि शिक्षक जो होता है वो छात्र को किसी कार्य को करने में सुगमता प्रदान करने के लिए उस, उसका सहयोग कर सकता है, ना ही उसे निर्देशन दे सकता है, ना ही उसे प्रशिक्षण दे सकता है। छात्र स्वयं से सीखेगा, बस शिक्षक उसे सुगम बनाने के लिए उसका सहयोग कर सकता है। अब इसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक प्राथमिक स्तर के शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण गुण होना चाहिए। शिक्षण विधियों में सक्षमता और विषय का ज्ञान, उच्च मानक भाषा में पढ़ाने की क्षमता, पढ़ाने की उत्सुकता या फिर धैर्य और लगन। देखिए दोस्तों, आ, आप लोगों को लग रहा होगा कि लास्ट क्लासेस में मैंने इनके अलग ऑप्शन बताए थे, इसमें अलग। तो दोस्तों, ऑप्शन जब भी बताए जाते हैं तो चार ऑप्शन में से जो सबसे सूटेबल होता है इस प्रकार से चुने जाते हैं, ना कि अपने मन से। तो इसमें हम लोग चुनेंगे कि कौन सा सबसे सूटेबल और सही ऑप्शन है। तो प्राथमिक स्तर के लिए दोस्तों धैर्य और लगन होना बहुत ही आवश्यक है। इसके साथ ही साथ उसे प्राथमिक स्तर के बच्चों को समझाने के लिए मनोविज्ञान का ज्ञान होना भी बहुत ही आवश्यक है। तो इनमें से जो ऑप्शन आपको मिलेगा वही आपको चूज करना है। जैसे इसमें दिया है धैर्य और लगन, तो ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसका मूल्यांकन किया जाना चाहिए। मूल्यांकन किस लिए किया जाता है? मूल्यांकन से बच्चे पढ़ेंगे, पता लगता है कि बच्चों की उपलब्धि का, बच्चों के सीखने के स्तर का पता चलता है या फिर शिक्षकों की उपलब्धि का पता चलता है। तो दोस्तों देखिए, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था, उसमें बताया था बच्चों की उपलब्धि का, लेकिन उसमें आपका सी नंबर ऑप्शन जो इसमें दिया वो उसमें नहीं दिया था। तो जो सबसे सूटेबल और सबसे उपयुक्त आंसर होगा वो सी नंबर है, बच्चों के सीखने के स्तर पर ज्ञान का पता चलता है, यानी कि बच्चे किस स्तर तक सीख चुके हैं ये इसका पता चलता है। तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शैक्षिक भ्रमण अधिगम के लिए आवश्यक साधन क्यों है? यह रटने की आदत का विकास करता है, पाठ्यचर्या समय पर पूर्ण होती है, यह कल्पना शक्ति का विकास करता है, या फिर भ्रमण के स्थान के प्राप्त ज्ञान स्थायी होता है। तो दोस्तों शैक्षिक भ्रमण जो कराया जाता है वो इसलिए कराया जाता है कि जो छात्र है वो अलग-अलग चीज़ों के बारे में जान सके, से भ्रमण के माध्यम से चीज़ों को जो चीज़ वो सीखेगा वो उसके दिमाग में हमेशा के लिए बैठ जाती है और वो ज्ञान जो होता है वो स्थायी होता है। तो इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और साथ ही साथ ये पर्यावरण की दृष्टि से भी उपयुक्त सिद्ध होता है। इससे बालक नई नई चीज़ों के बारे में, उनकी सांस्कृतिक ऐतिहासिक बातों के बारे में सीखता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए यह निर्णय लेना कि क्या विद्यार्थी को अगली कक्षा में प्रोन्नत किया जाना चाहिए है, सीखने में होने वाली कमियों का निदान और उपचार करना, शिक्षार्थियों की त्रुटियाँ निकालना या फिर शिक्षार्थियों की उपलब्धि को मापना। तो दोस्तों देखिए, मापना तो हमेशा गलत होगा, इसके बाद प्रोन्नत करना भी गलत होगा और त्रुटियाँ निकालना ये भी गलत होगा। बी नंबर ऑप्शन जो लिखा है, सीखने में होने वाली जो कमियाँ उनका निदान करना, और निदान करना यानी कि उनको पहचानना, फिर उसके बाद उनका उपचार करना, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, यही सबसे सुइटेबल आंसर रहेगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों पिछली बार इसी प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था, तो इस बार ये क्वेश्चन आपका है, उम्मीद है इस प्रकार का क्वेश्चन या हो सकता है यही क्वेश्चन पूछ दिया जाए, इसलिए अच्छे से देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डाल्टन शिक्षण विधि का विकास किसने किया था? फ्रोबेल ने, डब्ल्यू एच किलपैट्रिक ने, मिस हेलन पार्कहर्स्ट ने या फिर डाल्टन ने। तो दोस्तों डाल्टन शिक्षण विधि जो है इसका जो विकास किया था मिस हेलन पार्कहर्स्ट ने किया था। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, गलत मत करिएगा। डाल्टन जो है ये बिल्कुल गलत है, मिस हेलन पार्कहर्स्ट जो है यही इसका सही ऑप्शन है। इसी प्रकार से मॉन्टेसरी विधि है, उसकी मारिया मॉन्टेसरी है, उन्होंने उसका प्रारंभ किया था। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों में से कोई एक पूछी जा सकती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का या फिर ये सभी। तो देखिए दोस्तों शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य कैसा स्नेह का संबंध होना आवश्यक है, विश्वास का और सम्मान का, तीनों चीजों का संबंध होना बहुत ही आवश्यक है। इन्हीं के समन्वय से शिक्षण कार्य संपन्न किया जा सकता है और शिक्षक विद्यार्थी के मध्य में एक अच्छा संबंध स्थापित होता है। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है प्रतियोगिता की भावना को, सहयोग की भावना को, प्रतिद्वंदिता की भावना को या फिर तटस्थता की भावना को। तो दोस्तों जो अच्छा शिक्षक होता है वो सदैव विद्यार्थियों के मध्य में सहयोग बना रहे, उनमें आपस में प्रेम भाव बना रहे, ऐसी भावना का विकास करता है। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, हमेशा सहयोग की भावना का विकास करता है। इससे आपस में ईर्ष्या नहीं उत्पन्न होती है, आपस में मिलजुल कर कार्य करना आसान हो जाता है। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका है सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की, बच्चों को गणित, विज्ञान और भाषा सिखाने की, बच्चों को मूल्य आधारित शिक्षा देने की, या फिर बच्चों को सभी कुछ पढ़ाने की। तो दोस्तों देखिए, मैंने अभी आपको बताया था आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो है इसके अंतर्गत शिक्षक की भूमिका होती है, ये सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की होती है। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ऊपर देखिए सुगम सुगम करता था, यहाँ सुलभ करता है, तो दोनों चीज़ें एक ही है, एक ही के अलग अलग रूप हैं। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बच्चा किस प्रकार से सीखता है? पुस्तकें पढ़कर, परिचर्चा करके, प्रश्न पूछकर या फिर उपर्युक्त सभी। तो देखिए दोस्तों, सीखने के कई प्रकार हो सकते हैं। बच्चे पुस्तकों के द्वारा भी इससे ज्ञान अर्जित करते हैं, सीखते हैं, परिचर्चा के द्वारा यानी कि आपस में चर्चा के माध्यम से ज्ञान अर्जन करते हैं और प्रश्न पूछकर ज्ञान का अर्जन करते हैं। तो दोस्तों इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। बच्चा किस प्रकार से सीखता है, तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्रत्येक अधिगमकर्ता अद्वितीय है, इस, इसका मतलब क्या है ये आपको समझाना है। क्या कोई भी दो अधिगमकर्ता उनकी योग्यताएं, रुचियां और कौशलों में समान नहीं होते हैं। अधिगमकर्ताओं में कोई भी उभयनिष्ठ गुण नहीं होते, ना ही वे उभयनिष्ठ लक्ष्यों को बांटते हैं। सभी अधिगमकर्ताओं के लिए एक उभयनिष्ठ पाठ्यचर्या संभव नहीं है, या फिर एक विषमांगी कक्षा में सभी अधिगमकर्ताओं की क्षमता को विकसित करना असंभव है। तो देखिए दोस्तों, ये तो बिल्कुल गलत हो गए दोनों ऑप्शन। अब इसके बाद बढ़ते हैं ऊपर। तो देखिए पहला नंबर ऑप्शन जो दिया गया है ए नंबर, इसमें क्या लिखा है कि कोई भी दो अधिगमकर्ता उनकी योग्यता, रुचियां और कौशलों में समान नहीं है, यानी कि प्रत्येक के अंदर अपनी वैयक्तिक विभिन्नताएं होती हैं, प्रत्येक व्यक्ति के बालक के अंदर अपनी अलग योग्यताएं होती हैं, रुचियां होती हैं जो उस पर निर्भर करती हैं। तो दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसीलिए कहा जाता है प्रत्येक अधिगमकर्ता अद्वितीय होता है और उनकी अलग अलग योग्यताएं, क्षमताएं होती हैं। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षा का उद्देश्य है अच्छा नागरिक बनाना, ऐसे व्यक्तियों का निर्माण करना जो समाज के लिए उपयोगी हो, व्यवहारिकता का निर्माण करना या फिर उपर्युक्त सभी। तो देखिए दोस्तों, शिक्षा का मेन उद्देश्य जो होता है अच्छा नागरिक बनाना भी है, ऐसे विद्या व्यक्तियों का निर्माण करना जो समाज के लिए उपयोगी हो, समाज को एक अच्छी दिशा दे सकें, समाज को अच्छी ओर ले जा सकें और व्यवहारिकता का निर्माण करने में सहायता मिले। तो दोस्तों इसके देखिए तीनों ऑप्शन सही दिए गए, तो इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ये सभी शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य होते हैं। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्रोजेक्ट शिक्षण विधि किससे संबंधित है?
फ्रोबेल से, जॉन डीवी से, आर्मस्ट्रॉन्ग से या फिर मैकडूगल से। तो दोस्तों देखिए इसमें आपको दिख रहा होगा प्रोजेक्ट शिक्षण विधि जो स्टार्ट की थी किसने की थी, किलपैट्रिक ने की थी, उनका नाम यहाँ कहीं नहीं दिया हुआ है। तो देखिए फ्रोबेल की जो है वो किंडरगार्टन है, ये अलग हट गए। आर्मस्ट्रॉन्ग की अन्वेषण विधि है, खोज विधि है, ये भी अलग हो गए। मैकडूगल ने इस बारे में कुछ नहीं कहा था, ये अभिप्रेरणा से संबंधित है, मूल प्रवृत्तियों से संबंधित है। तो बचे जॉन डीवी, यही बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। इसके पहले दोस्तों आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्नोत्तर विधि के जनक कौन है, प्रश्नोत्तर विधि की स्थापना किसने की थी, आप लोगों को बताना है। मैं यूपी टेट में आपसे वाला क्वेश्चन पूछ चुका हूं, इसका आंसर जरूर दे दें अधिक से अधिक संख्या में। तो दोस्तों अब अगला क्वेश्चन है, वह विशेषता जो कि सहयोगात्मक स्थिति की सीमा में नहीं है, आमने सामने अंतःक्रिया, वैयक्तिक जवाबदेही, कार्यों पर जोर या फिर शिक्षक केंद्रित। तो इसमें क्या है, वह विशेषता जो सहयोगात्मक स्थिति की सीमा में नहीं है, यानी कि जिसमें कि सहयोग संभव नहीं है, तो वो देखिए बी नंबर ऑप्शन है वैयक्तिक जवाबदेही। इसमें कोई सहयोगात्मक स्थिति संभव नहीं है। क्यों नहीं संभव है? क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति जो होता है आपस में भिन्न होता है, उसके अंदर अपनी व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती हैं, तो वो अपनी व्यक्तिगत जवाबदेही भी स्वयं कर सकता है। इसमें सहयोगात्मक स्थिति की कोई भी सीमा नहीं होती है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। एक अच्छा विद्यालय वह है जो कड़ी प्रतियोगिता की भावना पर जोर देता है, जहां प्रत्येक बालक खुशी का अनुभव करे, वह बिना एक दूसरे के सहयोग से वैयक्तिक रूप से सीखे, या फिर जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझे तथा बालक के वातावरण को प्रगतिशील व प्रेरणास्पद बनाए, या फिर जो आदर्श उत्तरों को याद करने पर जोर दे। तो देखिए दोस्तों याद करने पर जोर दे, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। तो दोस्तों अच्छा विद्यालय कौन सा होगा, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें देखिए क्या लिखा, बिना एक दूसरे के सहयोग से, और विद्यालय में सहयोग होना आपस में बहुत ही आवश्यक है। तो सी नंबर ऑप्शन है जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझे, कक्षा के वातावरण को प्रगतिशील और प्रेरणास्पद बना सके, तो यानी कि इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों इसमें एक चीज़ जरूर याद रखिए कि विद्यालय की बात हो रही तो समाजीकरण भी बहुत ही आवश्यक है, और इसके बाद जो आपस में वातावरण है वो प्रगतिशीलता का हो, प्रेरणास्पद हो और सहयोग का हो, तो सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? धैर्य और दृढ़ता को, शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान की दक्षता को, अतिमानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता को, या फिर पढ़ाने की उत्सुकता को। तो दोस्तों इसमें देखिए धैर्य और दृढ़ता है, यही ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, धैर्य और दृढ़ता को। अगर मैंने इसमें आपको कोई दूसरा ऑप्शन बता दिया हो तो इसे करेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि प्राथमिक स्तर की बात हो रही है तो धैर्य और दृढ़ता सबसे आवश्यक है। शायद मैंने आपको लास्ट क्लास में सेकंड ऑप्शन बता दिया था, तो ये माध्यमिक शिक्षा के लिए उपयोगी है, लेकिन प्राथमिक के लिए धैर्य और दृढ़ता ही सही होगा। करेक्ट कर लीजिएगा इसे एक बार आप। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ क्या है? सभी विद्यार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है, एक विषम रूपी कक्षा में शिक्षार्थियों की क्षमताओं को विकसित करना असंभव है, कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों, प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते हैं। शिक्षार्थियों में ना तो कोई समानता, समान विशेषताएँ होती हैं और ना ही उनके लक्ष्य समान होते हैं। तो दोस्तों देखिए एक बार क्वेश्चन दोबारा से पढ़िए, क्या लिखा है इसमें कि प्रत्येक छात्र स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ बताना। तो देखिए दोस्तों तीन नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जब लिखा है प्रत्येक छात्र स्वयं में विशिष्ट है, इसका मतलब हो गया कि कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। प्रत्येक व्यक्ति में अपनी व्यक्तिगत वैयक्तिक विभिन्नता होती है और वो उसी के आधार पर कार्य करता है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है। तो दोस्तों अब अगला क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक संवेदी प्रेरक अवस्था किसके साथ संबंधित है? यानी कि जीन पियाजे ने जो अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत प्रथम अवस्था बताई थी वो कौन सी थी? संवेदी प्रेरक अवस्था थी, जो कि जीरो से दो वर्ष तक की अवस्था थी। तो इसमें आपको ये बताना ये किससे संबंधित है? अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण से, तार्किक रूप से समस्या समाधान की योग्यता, विकल्पों के निर्वचन और विश्लेषण करने की योग्यता, या फिर सामाजिक मुद्दों से सरोकार। देखिए जब संवेदी गामक है यानी कि जीरो से दो वर्ष तक की अवस्था है तो देखिए उसमें ना सामाजिक मुद्दे कार्य करते हैं, ना ही बालक विश्लेषण कर सकता है और ना ही तार्किक रूप से समस्याओं का समाधान कर सकता है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन है अनुकरण, स्मृति व मानसिक निरूपण। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों देखिए जब आपको सही ऑप्शन ना मालूम हो तो प्रत्येक ऑप्शन को देखिए और अपने दिमाग से सोचिए कि क्या इस उम्र में बालक ऐसा कर सकता है, या जो भी क्वेश्चन दिया उसी के आधार पर आप लोग सोच सकते हैं। तो अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। सूक्ष्म शिक्षण सरलीकृत शिक्षण प्रक्रिया है जो छोटे आकार की कक्षा में कम समय में पूर्ण होती है। यह कथन किसका है? डी डब्ल्यू एल एन का, वी एम सोर का, वुस का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये डी डब्ल्यू एल एन का कथन है, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जिस, जिसमें कि सूक्ष्म शिक्षण की परिभाषा के बारे में बताया गया और कहा गया कि छोटे आकार की कक्षा में कम समय में पूर्ण करने के लिए किया जाता है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षण को आनंददायक, मनोरंजक और रुचिपूर्ण बनाने की उत्तम प्रविधि कौन सी है? व्याख्यान प्रविधि, खेल व गतिविधि प्रविधि, स्पष्टीकरण प्रविधि या फिर अवलोकन व निरीक्षण प्रविधि। तो दोस्तों जब शिक्षण को आनंददायक, मनोरंजक और रुचिपूर्ण बनाना हो तो इसके लिए खेल विधि या गतिविधि आधारित प्रविधि जो होती है ये सबसे बेस्ट मानी जाती है। गतिविधि आधारित भी वही हो गया, खेल विधि से मतलब हो गया जिसमें कि गतिविधियों को कराकर छात्र को कुछ सिखाया जाए, तो इससे छात्र आनंददायक, मनोरंजक और रुचिपूर्ण ढंग से सीखता है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य खाली स्थान में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना है। तो दोस्तों केंद्रीय सरकार के द्वारा जो योजना चलाई गई जिसमें समेकित शिक्षा के अंतर्गत निःशक्त बच्चों को रखा गया है, तो दोस्तों इसमें आपको ये बताना है ये किससे संबंधित है? मुक्त विद्यालयों में निःशक्त बच्चों के लिए, ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन में, नियमित विद्यालयों में या फिर विशेष विद्यालयों में। तो दोस्तों मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि नियमित विद्यालयों में यानी कि जो सामान्य रूप से विद्यालय चलते हैं, इन्हीं विद्यालयों में निःशक्त बच्चों को अलग-अलग शिक्षण विधियों के द्वारा शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना इनका उद्देश्य है, ताकि उनको भी समान अवसर मिल सके। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उनके निदान के बाद खाली स्थान होना चाहिए। सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना, शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के बारे में बताना, समुचित उपचारात्मक कार्य या फिर सघन अभ्यास कार्य। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था सबसे पहले जो रिक्तियां कमियां होती हैं वो देखा जाता है, इनके निदान के लिए ढूंढा जाता है कि क्या कमी रह गई है, इसके बाद इसका उपचार किया जाता है, तो यानी कि समुचित उपचारात्मक कार्य किया जाएगा। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सबसे सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों अगला क्वेश्चन, ये कुछ अन्य Important Questions रह गए हैं, इन सभी क्वेश्चंस को देखते रहिए, एक एक क्वेश्चन को समझते रहिए और जहां आपको डाउट हो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। साथ ही साथ बताइए वीडियो पसंद आ रही है या नहीं आ रही। मैं डेली आपके लिए दो क्लासेस लाता रहता हूं और इन सभी क्लासेस को शेयर जरूर करते रहिए। अब अगला क्वेश्चन, शिक्षण अधिगम सिद्धांत नहीं है, क्रियाशीलता का सिद्धांत, प्रेरणा का सिद्धांत, रुचि का सिद्धांत या फिर प्रयोगात्मक कार्य प्रविधि। तो दोस्तों शिक्षण अधिगम सिद्धांत जो है ये क्रियाशीलता का सिद्धांत नहीं है, बाकी तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। ए नंबर ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है जो कि इसके सिद्धांत के अंतर्गत नहीं आता है। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षण प्रविधियों के प्रकार हैं, प्रश्नोत्तर, वर्णन, कहानी कथन या फिर ये सभी। तो देखिए दोस्तों शिक्षण विधियों के अंतर्गत प्रश्नोत्तर विधि भी आती है, वर्णन विधि भी आती है, व्याख्या विधि भी आती है और कहानी कथन विधि भी आती है। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों आप लोग आंसर जरूर देते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है आजीविका कमाना, बच्चे का सर्वांगीण विकास करना, पढ़ना एवं लिखना सिखाना या फिर बौद्धिक विकास करना। तो देखिए दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य जो होता है शिक्षा का वो बच्चे का सर्वांगीण विकास करना होता है। बाकी सभी जो दिए गए हैं ये इसके उद्देश्यों के अंतर्गत नहीं आते हैं। तो दोस्तों इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, बच्चे का सर्वांगीण विकास करना। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। मूल्यांकन का मूल मुख्य उद्देश्य होना चाहिए शिक्षार्थियों की त्रुटि निकालना, शिक्षार्थियों की उपलब्धि को मापना, यह निर्णय लेना कि क्या शिक्षार्थी को अगली कक्षा में प्रोन्नत किया जाना चाहिए या फिर सीखने में होने वाली कमियों का निदान और उपचार करना। तो दोस्तों इसी प्रकार का क्वेश्चन आपने एक ऊपर देखा था जिसमें मैंने आपको अभी बताया था उस क्वेश्चन में कि स्तर का पता लगाना। तो दोस्तों स्तर का पता कब लगेगा, जब उसकी कमियों का निदान करेंगे और उपचार करेंगे। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, सीखने में होने वाली कमियों का निदान करना और उसका उपचार करना, यानी कि कमियों का पता लगाना और फिर उसका उपचार करना। अब दोस्तों ये आज का अंतिम क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी अच्छे से देख लीजिएगा और दोस्तों इन सभी वीडियोस को शेयर जरूर करते रहिए अपने सभी साथियों के साथ। तो अब अंतिम क्वेश्चन है, शिवानी द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता है।
शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? शिक्षक द्वारा शिवानी को चुप करा देना चाहिए, शिक्षक द्वारा शिवानी को ध्यान बांट बटा देना चाहिए, शिक्षक को कहना चाहिए मैं नहीं जानता हूँ, या फिर शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए। तो दोस्तों जो सबसे सूटेबल आंसर रहेगा वो डी नंबर ऑप्शन रहेगा कि यदि उसको नहीं आता है तो कोई बात नहीं, लेकिन बाद में उसका सही उत्तर समझ कर देना चाहिए ताकि वो अभ्यर्थी को अच्छे से समझा सके। तो दोस्तों आज के इस पार्ट में आपके 27 शिक्षण कौशल के क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। इन सभी को देखेगा, बताएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दें। थैंक यू दोस्तों।